Hello Friends, हमारे चैनल Techno silentstudy पर आपका स्वागत है। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करेंगे how to create registration form design in ASP.NET C sharp with MVC। यानी कि हमने सिंपल ASP.NET पे हमने रजिस्ट्रेशन फॉर्म एंड जो लॉगिन फॉर्म है वो क्रिएट किया था। अब दोस्तों MVC पैटर्न पे भी हमने एक जो रजिस्ट्रेशन फॉर्म का वीडियो ऑलरेडी बना रखा है, लेकिन ये वाला जो टॉपिक्स है वहाँ पे हम HTML जो हेल्पर्स है उनका यूज़ करके जो ADO.NET जो डेटा एंटिटी मॉडल है, जो एंटिटी फ्रेमवर्क का यूज़ करके हमें अपना जो रजिस्ट्रेशन फॉर्म है वो कम्प्लीटली बनाना है। तो कैसे हम ये जो M S S Q L database का यूज़ करके हम यहाँ पे जो HTML helper का डिजाइनिंग में यूज़ करके एक जो रजिस्ट्रेशन फॉर्म है वो क्रिएट कर सकते हैं। तो उसके लिए दोस्तों आप वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। सबसे पहले हम अपने चले जाते हैं विजुअल स्टूडियो पे। दोस्तों अगर आप नए हैं एंड अपना जो न्यू प्रोजेक्ट ही कम्प्लीटली बना रहे हैं तो कैसे स्टार्ट करना है, सबसे पहले आपको अपने जो विजुअल स्टूडियो है उसको ओपन कर लेना है। अगर दोस्तों आपने विजुअल स्टूडियो को डाउनलोड नहीं किया है तो उसकी लिंक भी आपको मेरी टेलीग्राम चैनल है Techno silentstudy वहाँ पे मिल जाएगी। यहाँ पे देखिए दोस्तों, जैसे ही विजुअल स्टूडियो ओपन होगा तो ऐसा जो इंटरफेस है वो आपके सामने शो हो जाएगा। यहाँ पे जो लेफ्ट साइड है वो आपके जो रिसेंटली जो प्रोजेक्ट्स आपने बनाए हुए वो सारे प्रोजेक्ट्स है वो शो हो जाएंगे। उसके बाद यहाँ पे राइट साइड आपको जो फोर्थ ऑप्शन है मिल रहे हैं, वहाँ पे अगर आप न्यू प्रोजेक्ट्स क्रिएट करना चाहते हैं तो लास्ट वाला जो ऑप्शन है क्रिएट अ न्यू प्रोजेक्ट उस पर आ जाना है। उसके बाद आपके सामने और एक जो पेज है वो शो होगा, वो पेज होगा जो क्रिएट अ न्यू प्रोजेक्ट वाला। तो वहाँ पे आपको जो ASP.NET web application .NET framework ये वाला जो ऑप्शन है उसको सिलेक्ट कर लेना है। अगर दोस्तों आप फर्स्ट प्रोजेक्ट कंप्लीट बना रहे हैं तो यहाँ से आपको फाइंड करना पड़ेगा। यहाँ पे आपको सी शार्प सिलेक्ट कर लेना है, यहाँ पे आपको विंडोज़ जो ऑपरेटिंग सिस्टम है उसको सिलेक्ट कर लेनी एंड यहाँ पे आपको वेब को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे जो नेक्स्ट वाला जो बटन है उस पर प्रेस कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको प्रोजेक्ट्स का नेम देना है, जो भी आप नेम देना चाहें और नेम अपनी मर्जी के अनुरूप दे सकते हैं। यहाँ पे हम सिंपल है जो आर जी लगा के web application one underscore R G and यहाँ पे लोकेशन आपको सिलेक्ट कर लेनी एंड जो क्रिएट वाला बटन है उस पर आपको प्रेस कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको जो टेम्पलेट्स है वो सिलेक्ट करने को बोलते हैं, तो वहाँ पे आपको जो एम्प्टी टेम्पलेट है उसको सिलेक्ट रखना है एंड यहाँ पे हम MVC पैटर्न पे पूरा बना रहे हैं तो MVC वाला जो चेकबॉक्स है वहाँ पे क्लिक रखेंगे एंड क्रिएट वाले बटन पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद जैसे आप क्रिएट वाले बटन पे प्रेस करेंगे तो आपके जो विजुअल स्टूडियो है उसमें ये वाला जो प्रोजेक्ट है वो ओपन हो जाएगा।
यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारा जो प्रोजेक्ट है वो ओपन हो चुका है। यहाँ पे सॉल्यूशन एक्सप्लोरर पे आप देख रहे हैं कि web application one dot R G जो प्रोजेक्ट है वो आ चुका है। एंड यहाँ पे जो सर्वर एक्सप्लोरर है जहाँ पे डेटाबेस के रिलेटेड जो डिटेल्स है वो शो होती है। अगर दोस्तों सर्वर एक्सप्लोरर एंड जो सॉल्यूशन एक्सप्लोरर है अपने आपके विजुअल स्टूडियो में शो नहीं हो रहा है तो सिंपल सा व्यू वाला जो मेनू से वहाँ पे जाना है। एंड यहाँ पे फर्स्ट वाला ऑप्शन आपको मिलेगा सॉल्यूशन एक्सप्लोरर एंड यहाँ पे जो सर्वर एक्सप्लोरर का भी ऑप्शन मिलेगा, तो उन दोनों पे जैसे आप क्लिक करेंगे दोनों ही ओपन हो जाएंगे। यहाँ पे सॉल्यूशन एक्सप्लोरर पे प्रोजेक्ट्स के रिलेटेड जो डिटेल्स है वो शो होती है। तो यहाँ पे दोस्तों MVC पैटर्न पे पूरा प्रोजेक्ट है। तो यहाँ पे देखिए हमारे जो मॉडल है, उसके बाद व्यू का एक फोल्डर है एंड एक जो कंट्रोलर का हमारा जो फोल्डर है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल दोस्तों हम यहाँ पे एक जो कंट्रोलर है उसको बना लेते हैं। तो यहाँ पे हम एक कंट्रोलर पे राइट क्लिक करेंगे एंड ऐड वाले सेक्शन पे आएंगे एंड जो कंट्रोलर वाला जो ऑप्शन आपको फर्स्ट मिलेगा उस पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको फर्स्ट वाला जो ऑप्शन है M V C five controller empty उसको सिलेक्ट रहने देना है। एंड यहाँ पे जो ऐड वाला सेक्शन है, जो ऐड वाला बटन हमें दिख रहा है उस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको कंट्रोलर का नेम देने को है तो यहाँ पे आपको होम नेम दे देना है। आप जो भी कंट्रोलर का नेम देना चाहते हैं तो वो आप दे सकते हैं। एंड यहाँ पे सिंपल ऐड वाला जो बटन दिखेगा उस पर प्रेस कर देना है। यहाँ पे देखिए जो हमारा जो कंट्रोलर है वो ओपन हो चुका है। तो यहाँ पे देखिए जो ये सारी जो हेडर फाइल है जहाँ पे यूजिंग सिस्टम है, उसके बाद जो जेनरिक है, लिंक है, वेब है एंड MVC है। यहाँ पे देखिए बाय डिफॉल्ट आपको एक जो मेथड मिल रही है जो पब्लिक एक्शन रिजल्ट इंडेक्स नाम की आपको मेथड बाय डिफॉल्ट ही मिलेगी। एंड आप डायरेक्टली इस प्रोजेक्ट्स को रन करेंगे तो यही वाली जो मेथड है और डिफॉल्ट सेट है राउट कॉन्फ़िग में है तो यही रन होएगी। तो यहाँ पे दोस्तों आपको जो मेथड है इंडेक्स वाली मेथड उस पर आपको राइट क्लिक करना है क्योंकि आपको एक व्यू क्रिएट करना पड़ेगा। यहाँ पे ऐड व्यू वाला ऑप्शन आपको मिलेगा, उस पर आपको क्लिक कर देना है। एंड यहाँ पे M V C five view, उसके बाद यहाँ पे ऐड वाले सेक्शन पे क्लिक कर देना है। एंड सिंपल यहाँ पे जो लेआउट पेज का आपको पूछ रहा है कि लेआउट पेज आपको बनाना है या नहीं बनाना है, तो लेआउट पेज अगर आपने बनाए हुआ है तो उसका लिंक आपको यहाँ पे दे देना है। अदरवाइज यहाँ से जो क्लिक है उसको हटा देनी है एंड ऐड वाला जो बटन है उस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपका जो एक जो पेज है वो बन चुका है। जैसे ही हम सिंपल जो एच टी एम एल वाला जो पेज बनाते थे ASP.NET में सिंपल में, तो ऐसा ही पेज है वो यहाँ पे आपके सामने शो हो रहा है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको यहाँ पे एक जो क्रिएट करना पड़ेगा जो MVC का फॉर्म। तो MVC का फॉर्म बनाने के लिए एक हम यहाँ पे सेंटर टैग ले लेते हैं ताकि हम जो भी फॉर्म बनाए वो सेंटर में शो हो। उसके बाद यहाँ पे उसकी स्टाइल दे देते हैं, स्टाइल इक्वल टू यहाँ पे बैकग्राउंड कलर दे देते हैं। ठीक है, यहाँ पे बैकग्राउंड कलर इक्वल टू आप कोई भी दे सकते हैं बैकग्राउंड कलर यहाँ से, या तो अदरवाइज आप सिलेक्ट भी कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको अगर हाइट विड्थ देनी है तब भी आप दे सकते हैं। यहाँ पे हम हाइट दे देते हैं जो 600 पिक्सल एंड विड्थ भी हम यहाँ पे दे देते हैं विड्थ दे देते हैं equal to 500 pixel. Okay, उसके बाद यहाँ पे सेंटर टैग में हमें एक जो थोड़ा ब्रेक यानी कि बी आर टैग को ले लेते हैं। उसके बाद उसमें एक जो फॉर्म है उसको क्रिएट कर देंगे। यहाँ पे कुछ जो बी आर है वो हम ले लेते हैं, या तो आप कॉपी पेस्ट भी यहाँ पे कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों हमें एक जो यहाँ पे जो एच टी एम एल जो बिगिन फॉर्म है, जो एच टी एम एल हेल्पर का यूज़ करके एक फॉर्म है वो हमें क्रिएट करना पड़ेगा। यहाँ पे हम कोई एक जो कमेंट है वो अभी दे देते हैं ताकि आसानी रहे दोस्तों। अच्छा, यहाँ पे कमेंट पे दे देते हैं using H T M L helpers. Okay दोस्तों, यहाँ पे हम एच टी एम एल हेल्पर का यूज़ करेंगे अपना जो फॉर्म्स बनाने के लिए। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे हमें फॉर्म बनाने के फॉर्म की डिज़ाइनिंग है वो बनानी स्टार्ट करनी है। तो यहाँ पे हम यूजिंग का हेल्प करेंगे, यहाँ पे यूजिंग कीवर्ड। उसके बाद यहाँ पे हम H T M L dot begin form, अगर हम हेल्पर का यूज़ करते हैं तो यहाँ पे बिगिन फॉर्म है उनका यूज़ करेंगे। उसके बाद यहाँ पे जो हमारी मेथड का नेम है, यहाँ पे हमारे मेथड का नेम इंडेक्स है, आप वहाँ पे रजिस्ट्रेशन दे सकते हैं, जो भी आप मेथड का नेम देना चाहे दे सकते हैं। यहाँ पे आपको कंट्रोलर का नेम देना है एंड यहाँ पे आपको बिगिन, उसके बाद form method, okay, form method dot post, okay. उसके बाद यहाँ पे हमें एक फॉर्म है वो क्रिएट करना है। तो दोस्तों हम फॉर्म टेब्यू टेबुलर फॉर्मेट में फॉर्म बनाएंगे तो उसकी डिज़ाइनिंग है वो आसानी से हम कम्प्लीटली एंड अच्छी खासी डिज़ाइनिंग है वो हम कंप्लीट कर सकते हैं। तो यहाँ पे एक टेबल ले लेते हैं, ओके। उसके बाद टेबल में कुछ स्टाइल है वो दे देते हैं, स्टाइल यहाँ पे बैकग्राउंड कलर, बैकग्राउंड कलर हम यहाँ पे दे देते हैं, सपोज मान लो येलो, ओके। उसके बाद यहाँ पे आप हाइट विड्थ देना चाहते हैं तब भी आप दे सकते हैं। तो हमें यहाँ पे जो हमने सेंटर टैग में यहाँ पे हाइट विड्थ दी है तो उसको हम यहाँ से स्किप कर लेते हैं, कंट्रोल एक्स। उसके बाद हाइट विड्थ हमें यहाँ पे टेबल्स पे देनी है, ओके दोस्तों, कंट्रोल we.
यहाँ पे देखिए हमने जो टेबल में हाइट विथ है वो दे दी है। ओके, उसके बाद हमें यहाँ पे जो टेबल है उसकी जो टी आर यानी कि table row and table data है वो कंप्लीट बनाना है। तो हमें यहाँ पे एक टी आर लेनी होगी, उसके बाद यहाँ पे एक टी डी ले लेते हैं, उसके बाद यहाँ पे एक टी डी को मर्ज कर देते हैं हम, col span equal to two. उसके बाद यहाँ पे अलाइन सेंटर ले लेते हैं, अलाइन सेंटर, यहाँ पे हम एच वन टैग लेंगे एंड यहाँ पे हम टेक्स्ट को टाइप करेंगे रजिस्ट्रेशन फॉर्म। ओके दोस्तों, उसके बाद हमें एक है एक फील्ड है वो लेना है। यहाँ पे हम फोर या तो फाइव जो फिफ्थ फील्ड है वो लेंगे। तो यहाँ पे टी डी फर्स्ट वाला फील्ड हमारा क्या रहेगा कि हम फुल नेम रख देते हैं। यहाँ पे देखिए फुल नेम। ओके दोस्तों, उसके बाद जो सेकंड है वो हम एक ले लेते हैं टी आर, उसके बाद यहाँ पे टी डी एंड यहाँ पे user name, user name. Okay, last जो फील्ड है वो ले लेते हैं यहाँ पे टी आर, या तो आप दोस्तों कॉपी पेस्ट भी यहाँ पे कर सकते हैं टी डी। उसके बाद यहाँ पे ले लेते हैं फ़ोन, उसके बाद आपको यहाँ पे टी आर, उसके बाद यहाँ पे टी डी एंड यहाँ पे ले लेते हैं पासवर्ड। ओके दोस्तों, लास्ट में एक जो टी आर लेके ये वाली जो बटन की हमारी टी आर रहेगी, तो यहाँ पे टी डी, इस टी डी को हम कॉल स्पान देंगे, col span equal to two. उसके बाद यहाँ पे अलाइन सेंटर दे देंगे, align equal to centre. Okay दोस्तों, एंड यहाँ पे हमें एक जो बटन है वो ले लेना है। बटन हम लेंगे इनपुट टाइप वाला, इनपुट इक्वल टू यहाँ पे टाइप इक्वल टू बटन रहेगा हमारा बटन। उसके बाद यहाँ पे आईडीएम रहेंगे, बीटीएन सबमिट, टेक्स्ट रहेगा, सॉरी दोस्तों यहाँ पे नेम है बटन का, name equal to submit and value equal to submit button. Okay दोस्तों, उसके बाद हमें यहाँ पे जो हमने जो सारी जो फील्ड्स है वो तो ले ली है, तो एक हमें डेटाबेस की आवश्यकता है क्योंकि हमें यहाँ पे मॉडल क्लास है वो कम्प्लीटली क्रिएट करना होगा। तो हमें क्या करना है, यहाँ पे जो वेब एप्लीकेशन है वहाँ पे आ जाना है। उसके बाद यहाँ पे एक जो एसक्यूएल का जो डेटाबेस है उसको ऐड करना है। तो सिंपल यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे, उसके बाद यहाँ पे जो ऐड वाला जो ऑप्शन है वहाँ पे आएंगे, न्यू आइटम पे आ जाएंगे।
उसके बाद यहाँ पे हमें जो डेटा वाला जो ऑप्शन है वहाँ पे आना है एंड एसक्यूएल सर्वर है वहाँ पे आ जाना है। उसके बाद यहाँ पे डेटाबेस का नेम है वो आपको दे देना है। यहाँ पे हम R G D T O database का नेम दे देते हैं। आप जो भी डेटाबेस का नेम देना चाहते हो दे दे सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे जो ऐड वाला जो बटन दिख रहा है वहाँ पे सिंपल प्रेस कर देना है। उसके बाद यहाँ पे एक पॉपअप आपको मिलेगा, तो यहाँ पे यस वाला है उस पर क्लिक कर देना है। यहाँ पे देखिए दोस्तों कि आप सर्वर एक्सप्लोरर पे देख सकते हैं कि हमारा जो डेटाबेस है वो ऐड हो चुका है। यहाँ पे देखिए R G D T O नाम का हमारा जो डेटाबेस है। उसके बाद यहाँ पे सॉल्यूशन एक्सप्लोरर पे ऐप अंडरस्कोर डेटा नाम का जो फोल्डर आपको मिल रहा है वहाँ पे भी आपको अपना जो डेटाबेस है वो शो हो जाएगा। तो सिंपल यहाँ पे हमें जो टेबल की एक क्वेरी बनानी होगी, क्योंकि यहाँ पे हमें एक जो टेबल बनाना होगा। तो यहाँ पे जो टेबल का ऑप्शन सर्वर एक्सप्लोरर पे दिख रहा है, जहाँ पे मेरे माउस का कर्सर है उस पर आपको राइट क्लिक करना है एंड यहाँ पे जो ऐड न्यू टेबल वाला ऑप्शन आपको मिलेगा उस पर आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे दोस्तों हमें सिंपल यहाँ पे जो क्रिएट की जो टेबल की क्वेरी है वो बना लेनी है। तो यहाँ पे हम जो टेबल का नेम है वो दे देंगे। टेबल का नेम दे देते हैं T B L user. Okay दोस्तों, टी बी एल यूज़र। उसके बाद यहाँ पे हमें जो उसकी जो फील्ड्स है वो ले लेने हैं। फर्स्ट फील्ड हमारा था फुल नेम का, यहाँ पे ले लेते हैं फुल नेम। उसके बाद सेकंड फील्ड हमारा था यूज़र नेम का। उसके बाद मेरा जो थर्ड नंबर का था वो फ़ोन का है एंड लास्ट में एक है जो पासवर्ड का है। ओके, उसकी जो डेटा टाइप है वो ले लेते हैं। जो फुल नेम है वहाँ पे हम एन वार के ले लेते हैं डेटा टाइप। उसकी जो साइज़ दे देते हैं। उसके बाद कंस्टेंट दे देते हैं नॉट नल। ओके दोस्तों, उसके बाद यहाँ पे जो यूज़र नेम उसकी data type nvarchar size दे देते हैं ट्वेंटी। उसके बाद कंस्टेंट दे देते हैं नॉट नल. उसके बाद यहाँ पे जो मोबाइल मोबाइल पे यहाँ पे न्यूमेरिक वैल्यू ले लेनी है, न्यूमेरिक। उसके बाद यहाँ पे नॉट नल कंस्टेंट। पासवर्ड पे डेटा टाइप ले लेते हैं nvarchar, data type size दे देते हैं फिफ्टीन। उसके बाद यहाँ पे जो कंस्टेंट नॉट नल. ओके दोस्तों, यहाँ पे आप न्यूमेरिक की साइज़ है वो भी देना चाहे तो दे सकते हैं। लास्ट में यहाँ पे सेमी कॉलन। उसके बाद यहाँ पे जो आपको अपडेट का जो ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे देखिए जहाँ पे मेरी माउस की कर्सर है तो यहाँ पे सिंपल आपका अपडेट पे क्लिक कर देना है।
यहाँ पे आपको जो अपडेट डेटाबेस वाला ऑप्शन मिलेगा उस पर आपको क्लिक कर देना है। तो आपका जो टेबल था वो कम्प्लीटली बन जाएगा एंड उसमें जो भी आपने फील्ड्स ऐड किए हुए तो वो यहाँ पे जो सर्वर एक्सप्लोरर पे जो आपका डेटाबेस है उस टेबल में आ जाएगा। तो यहाँ पे थोड़ी प्रोसेस होगी, उसके बाद जो स्क्रॉलिंग होगा एंड जैसे ही सक्सेसफुली हो जाएगा तो ग्रीन जो टिक मार्क है वो आ जाएगी एंड यहाँ पे जो फील्ड्स है वो आ जाएगी। यहाँ पे देखिए जो ग्रीन टिक मार्क हो चुके हैं, अब इसको यहाँ से क्लोज कर देते हैं एंड यहाँ पे देख सकते हैं कि आपको टेबल के जो फील्ड्स है वो यहाँ पे शो हो जाएंगे एंड टेबल भी शो हो जाएगा। यहाँ पे देखिए जो टेबल के जो फील्ड है वो शो हो रहे हैं। उसके बाद हमें यहाँ पे जो मॉडल क्लास है उसको ऐड करना पड़ेगा। तो यहाँ पे सॉल्यूशन एक्सप्लोरर पे आ जाना है एंड यहाँ पे जो मॉडल वाला जो आपको मिलेगा फोल्डर वहाँ पे आपको राइट क्लिक करना है एंड ऐड वाले सेक्शन पे आ जाना है। यहाँ पे दोस्तों हम एडियो डॉट नेट जो डेटा एंटिटी मॉडल है उसका हम, उसको हम सिलेक्ट करेंगे। यहाँ पे देखिए जो ADO dot net entity data model उस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आपको मॉडल का नाम दे देना है, जो भी आप नेम देना चाहे वो आप यहाँ पे नेम दे सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे ओके वाले बटन पे प्रेस कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपके सामने फोर्थ ऑप्शन मिलेंगे, उनमें से आपको यहाँ पे जो फर्स्ट वाला ऑप्शन है उसको सिलेक्ट कर लेना है एंड यहाँ पे नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना जो भी डेटाबेस का नेम है उसको सिलेक्ट करना है, जो डेटाबेस है उसको सिलेक्ट कर लेना है एंड यहाँ पे आपको जो नेक्स्ट वाले बटन पे प्रेस कर देना है। उसके बाद यहाँ पे जो एंटिटी फ्रेमवर्क सिलेक्ट करने का ऑप्शन मिलेगा तो यहाँ पे हम जो एंटिटी फ्रेमवर्क फाइव का वर्जन है उसको सिलेक्ट करेंगे एंड नेक्स्ट वाले बटन पे प्रेस कर देंगे। तो जैसे आप नेक्स्ट वाले बटन पे प्रेस, प्रेस करेंगे तो आपके सामने यहाँ पे जो डेटाबेस के टेबल्स को सिलेक्ट करने के लिए एक जो फोल्डर मिलेगा, तो यहाँ से आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा। जो भी आप टेबल्स को सिलेक्ट करना चाहते हैं तो उस टेबल्स को आपको यहाँ पे ऐड कर लेना है। जो भी आप टेबल को ऐड करेंगे उसके क्लास है वो मॉडल क्लास में कन्वर्ट हो जाएंगे। एंड लास्ट में यहाँ पे जो फिनिश वाला जो बटन दिख रहा है वहाँ पे आपको प्रेस कर देना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जितने भी आपके जो टेबल्स हो गए उतने यहाँ पे जो क्लास है वो ऐड हो जाएगी। यहाँ पे देखिए जो आर डी जो E D M X model है वहाँ पे आपका जो क्लास है वो शो हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों सिंपल से यहाँ पे जो मॉडल का व्यू है, जो मॉडल है वो ऐड हो चुका है। तो हमें जो डिजाइनिंग वाला पेज है वहाँ पे आ जाना है। यहाँ पे देखिए हम इंडेक्स वाला जो डिजाइनिंग पेज पे आ जाएंगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे हम जो उसका जो पाथ है उसको सेट कर लेते हैं। यहाँ पे हमें पाथ देना होगा तो यहाँ पे मॉडल, उसके बाद यहाँ पे जो हमारा जो प्रोजेक्ट्स का नेम है वही वेब एप्लीकेशन वन आर जी वन, उसके बाद यहाँ पे मॉडल एंड यहाँ पे जो हमारा टेबल का जो क्लास है वो टी बी एल यूज़र। यहाँ पे देखिए हमने दोस्तों जो मॉडल क्लास है उसको रेफरेंस है वो यहाँ पे हमने दे दिया है। उसके बाद हमें यहाँ पे सिंपल जो ऐड करना होगा जो एच टी एम एल हेल्पर्स में। ओके दोस्तों, यहाँ पे देखिए हमारा जो फुल नेम है तो यहाँ पे हम एक और एक टी डी लेंगे, जो टेक्स्ट बॉक्स क्रिएट करना पड़ेगा। तो यहाँ पे एच टी एम एल हेल्पर में कैसे टेक्स्ट बॉक्स क्रिएट करते हैं तो यहाँ पे एच टी एम एल साइन, उसके बाद यहाँ पे जो H T M L dot text box for, यहाँ पे हम टेक्स्ट बॉक्स कैसे लेंगे, टेक्स्ट बॉक्स फॉर। उसके बाद यहाँ पे आपको जो लिंक करना पड़ेगा यहाँ पे अंडरस्कोर ए डॉट जो आपका जो फील्ड होगा वही यहाँ पे आ जाएगा। देखिए जो फुल नेम का है वो यहाँ पे आ चुका है। ओके दोस्तों, उसके बाद वैसे ही यहाँ पे जो यूज़र नेम का है वही उसका भी टेक्स्ट बॉक्स लेना पड़ेगा। तो यहाँ पे एक टीडी क्रिएट कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ पे जो H T M L helper का यूज़ करके जो टेक्स्ट बॉक्स क्रिएट कर लेते हैं यहाँ पे टेक्स्ट बॉक्स फॉर। उसके बाद यहाँ पे जो अब हमें यहाँ पे लिंक देना है दोस्तों जो यूज़र नेम है उसका, तो यहाँ पे यूज़र नेम देखिए जैसे बाय डिफ़ॉल्ट ऑटोमेटिकली आ जाएगा यहाँ पे, क्योंकि हमने जो मॉडल का जो रेफरेंस है वो यहाँ पे हमने दिया हुआ है। तो अब आएगा जो फ़ोन का H T M L dot text box for, उसके बाद यहाँ पे जो फ़ोन। ओके दोस्तों, उसके बाद यहाँ पे हमें सिंपल जो पासवर्ड का है वो सिलेक्ट कर लेना है, यहाँ पे टी डी, उसके बाद यहाँ पे जो H T M L dot text box for, उसके बाद यहाँ पे कंट्रोल जेड, यहाँ पे काउंस एंड यहाँ पे ए डॉट पासवर्ड। ओके, तो यहाँ पे दोस्तों हमने जो H T M L helper का यूज़ करके यहाँ पे हमें जो टेक्स्ट बॉक्स है वो हमने ऐड कर लिया। यहाँ पे देखिए दोस्तों बटन की यहाँ पे जो कुछ जो लिंक दे यहाँ पे एरर्स आ रहे तो टाइप इक्वल टू बटन है वो हमें सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे देखना है जो टाइप इक्वल, यहाँ पे दोस्तों हम अपने जो कंट्रोलर पे आ जाते हैं। तो यहाँ पे हमने जो गेट मेथड बनाई हुई थी, तो अब हम हमें यहाँ पे एक जो पोस्ट मेथड है वो क्रिएट करनी होगी। यहाँ पे हम मेथड ओवरलोडिंग का यूज़ करेंगे, यहाँ पे जो H T T P post. Okay दोस्तों, उसके बाद यहाँ पे एक जो इंडेक्स के जो पोस्ट मेथड है वो क्रिएट करेंगे। यहाँ पे पब्लिक, उसके बाद जो एक्शन रिजल्ट है वही, उसके बाद यहाँ पे जो इंडेक्स, यहाँ पे सेम नेम एंड जो डिफरेंट पैरामीटर है होगा। तो यहाँ पे हमें जो मॉडल क्लास है उसका जो रेफरेंस है वो देना होगा। तो यहाँ पे पैरामीटर पास करेंगे टीबीएल यूज़र का। उसके बाद यहाँ पे हमें रिटर्न रिटर्न हमें क्या करना होगा तो व्यू को हम रिटर्न करेंगे। ओके दोस्तों, यहाँ पे same name and different parameter, यहाँ पे मेथड ओवरलोडिंग का यूज़ किया हुआ है हमने। यहाँ पे पोस्ट मेथड हमें यहाँ पे कम्प्लीटली बनानी होगी। तो हमें यहाँ पे जो एंटिटी फ्रेमवर्क का यूज़ करके हम जो डेटाबेस में डेटा को सेव कराएंगे, तो यहाँ पे हमें यूजिंग, उसके बाद जो एंटिटी है वही R G entity D B equal to new R G entity, and यहाँ पे हम जो मॉडल स्टेट है उनका यूज़ करेंगे। If model state is valid ओके दोस्तों, उसके बाद यहाँ पे हमें जो डीबी यानी कि जो डेटा एंटिटी डॉट टीबीएल जो यूज़र डॉट ऐड का यूज़ करेंगे एंड यहाँ पे रेफरेंस को दे देना है जो टीबीएल यूज़र जो हमने लिए हुए हैं। उसके बाद यहाँ पे डीबी डॉट सेव चेंज का यूज़ करेंगे हम। ओके, उसके बाद यहाँ पे एक जो मैसेज पास कर देते हैं view bag dot message equal to यहाँ पे जो भी आप मेथड मैसेज देना चाहते हैं यहाँ पे हम सक्सेस का दे देते हैं। उसके बाद यहाँ पे जो मॉडल स्टेट है उसको क्लियर करना पड़ेगा, तो यहाँ पे model state dot clear. Okay दोस्तों, तो ऐसा हमें जो यहाँ पे जो एंटिटी जो MVC बेस्ड जो होता है जहाँ पे हम एच टी एम एल हेल्पर का यूज़ करते हैं जिस फॉर्म में, तो यहाँ पे जो डेटाबेस है वो इसी तरह से है वो शो होगा एंड यहाँ पे इसी तरीके से जो हमें फंक्शन जो सेव चेंज फंक्शन है उनका यूज़ करके डेटाबेस में डेटा को सेव कराना पड़ेगा। तो दोस्तों यहाँ पे हमने कम्प्लीटली कोड कंप्लीट कर लिया। उसके बाद यहाँ पे हमें जो सेव वाला बटन मिल रहा है वहाँ पे हमें क्लिक कर देना है एंड प्रोजेक्ट्स को हमें सेव कर देना है एंड रन करके इसको एक बार चेक कर लेना है। यहाँ पे इंडेक्स वाली मेथड है वहाँ पे आ जाना है। उसके बाद सेव वाले बटन पर प्रेस कर देना है एंड यहाँ पे जो रन वाला बटन है उस पर क्लिक कर देना है।